पिघला दे जंजीरें बना उनकी शमशीर।
वीडियो में मैंने नेट के VISUAL ART के जनवरी 2017 के सेकंड पेपर के कुछ प्रश्नों को सॉल्व किया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। दृश्य कला में स्टेंसिल तकनीकी को यह भी कहा जाता है। ए एचिंग, बी पोशाई, थ्री ग्राफिटी, फोर्थ Iceland islands. Second पोशाई इज द राइट आंसर। स्टेंसिल तकनीक को छेपांकन पद्धति को पोशाई भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। आरंभिक प्रिंट मेकिंग तकनीकी का विकास इस रूप में हुआ था। फर्स्ट कपड़े पर पैटर्न, सेकंड कागज पर आकृति, थर्ड कागज पर पाठ, फोर्थ बिलबोर्ड पर प्रतीक। फर्स्ट कपड़े पर pattern is the right answer. Next question पे आगे बढ़ते हैं। थर्ड क्वेश्चन, एचिंग को भारत में कला अभिव्यक्ति के रूप में परिचित कराने वाले कलाकार के रूप में जाने जाते हैं। First Nandlal Bose, second Krishna Reddy, third Mukul Dey, fourth Chanchal Banerjee. Second Krishna Reddy is the right answer. Krishna Reddy इन मूर्तिकार तथा इंडियन प्रिंट मेकर के रूप में जाने जाते हैं। इनका जन्म आंध्र प्रदेश में हुआ था। इन्होंने शिक्षा शांति निकेतन से प्राप्त की, जहां इनके गुरु नंदलाल बोस बने। इन्होंने मद्रास के ललित कला विद्यालय में शिक्षण कार्य किया। नेक्स्ट तो second Krishna Reddy is the right answer. Next question पे आगे बढ़ते हैं। Love and death etching print का निर्माण 1803 में किसके द्वारा किया गया था? First Goya, second William Blank, William Black, third Charles Maria, fourth Holbein Hans. First Goya is the right answer. Next question पे आगे बढ़ते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन है, निम्नांकित में से जे जे आर्ट स्कूल के प्रिंसिपल की पहचान करें। First George Keat, second Postum ji Boman ji, third Gladstone Solomon, fourth Jenuel Abedin. Third Gladstone Solomon is the right answer. Gladstone Solomon ये जे जे आर्ट स्कूल के मुंबई के तीसरे प्रिंसिपल, इन्होंने उन्नीस सौ उन्नीस में कार्यभार संभाला था और जे जे आर्ट स्कूल के प्रिंसिपल बने थे। जब ये प्रिंसिपल बने तो इन्होंने ब्रिटिश कला की अभिजात शैली को शिक्षण का माध्यम बना दिया था, शिक्षण को आधार बनाया दी, बना दिया था। तो जे जे आर्ट स्कूल अंग्रेजों के द्वारा मुंबई में अठारह सौ सत्तावन में खोला गया था। इसके फर्स्ट प्रधानाचार्य, पहले प्रिंसिपल इसके पहले प्रधानाचार्य किपलिंग थे, दूसरे प्रधानाचार्य जॉन ग्रिफिथ्स थे जिन्होंने अजंता की प्रतिलिपि बनाई थी, और तीसरे प्रधानाचार्य ग्लैडस्टोन सोलोमन थे जिन्होंने उन्नीस सौ उन्नीस में कार्यभार संभाला था। तो third Gladstone Solomon is the right answer. Fourth question पे आगे बढ़ते हैं। Leonardo, sorry six question, Leonardo da Vinci की कृति द लास्ट सपर किस माध्यम में चित्रित की गई है? फर्स्ट फ्रेस्को, सेकंड तेल चित्रण, third acrylic, fourth water.
First fresco is the right answer. The last supper fresco Sico में चित्रित की गई है और ये मिलान के एक उपासना गृह में बनाई गई है। लियोनार्डो दा विंसी चरम पुनरुत्थान काल के, इटली के चरम पुनरुत्थान काल के कलाकार थे। ये बहुत अच्छे वैज्ञानिक भी रहे थे, इन्होंने विज्ञान के क्षेत्र में भी बहुत बड़ा योगदान किया। इन्होंने रक्त के परिभ्रमण की खोज की थी और कैमरे का संशोधन भी किया था। इनके गुरु वैराशिये थे। इन्होंने लास्ट सपर, अंतिम भोजन, लास्ट सपर, ये फ्रेस्को सिको में बनाई थी मिलान के एक उपासना गृह में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। सेवेंथ क्वेश्चन है, अरेबियन नाइट्स पेंटिंग सीरीज के पेंटर कौन हैं? Rabindranath Tagore, Abanindranath Tagore, Nandlal Bose, Pradosh Das Gupta. Second, Abanindranath Tagore is the right answer. Abanindranath Tagore ने कला के क्षेत्र में बहुत बड़ा योगदान है इनका। इनका जन्म 1871 में जोड़ासांकू में हुआ था, कलकत्ता में जोड़ासांकू में हुआ था। इनके गुरु गिलहार्डी थे। इन्होंने वॉश तकनीकी का आविष्कार किया। वॉश तकनीकी इन्होंने जापान से सीखी और इंडिया में उसका बहुत योगदान दिया। वॉश तकनीकी लोगों को सिखाई, जल चित्रण तकनीकी। तो अवनींद्रनाथ टैगोर ने मुगल शैली के चित्रों को अपनी प्रेरणा का आधार बना लिया था। इन्होंने चित्रकला के छह अंगों पर एक पुस्तक लिखी थी षडांग, जो बहुत अधिक प्रसिद्ध हुई थी। तो अरेबियन नाइट्स अवनींद्रनाथ टैगोर की पेंटिंग की सीरीज है। Second, Abanindranath Tagore is the right answer. Next question पे आगे बढ़ते हैं। ग्रुप आठ समर्पित है, ग्रुप एट समर्पित है। फर्स्ट पेंटिंग, सेकंड मूर्तिकला, थर्ड ग्राफिक कला, fourth photography. Group eight graphic art, third graphic कला is the right answer. Group eight का निर्माण जगमोहन चोपड़ा और उनके शिष्यों ने मिलकर दिल्ली में किया था। इन्होंने उन उन्नीस सौ सड़सठ में जगमोहन चोपड़ा और उनके शिष्यों ने मिलकर एक ग्राफिक दिल्ली में एक ग्राफिक कार्यशाला स्थापित की थी, जो ग्राफिक कार्यशाला स्थापित की थी, जिसका नाम ग्रुप एट था। तो ग्रुप एट थर्ड ग्राफिक कला से संबंधित है, उसको ही समर्पित है। नाइन्थ क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। मथुरा संग्रहालय में स्थित कटरा से प्राप्त बैठे हुए बुद्ध की मूर्ति किस काल की है? फर्स्ट मौर्य काल, सेकंड शुंगु काल, थर्ड कुषाण काल, फोर्थ गुप्त काल। थर्ड कुषाण काल is the right answer. Kushan काल में मथुरा मूर्ति कला का बहुत बड़ा केंद्र था। यहाँ कुषाणकालीन मथुरा कला का समय माना जाता है कि दूसरी शताब्दी से छठी शताब्दी तक मूर्तियां बनी थी मथुरा में। तो थर्ड कुषाण काल is the right answer. Maurya काल, अशोक के काल में चौरासी हजार स्तूपों का निर्माण हुआ और यक्ष प्रतिमाएं बनी थी।
शंगुकाल शंगुकाल में मूर्तिकला का प्रमुख केंद्र भरहुत जो एमपी के सतना ज़िले। गुप्त काल में काफ़ी संख्या में मंदिर में मूर्तियों का निर्माण हुआ। मूर्तियों में भगवान शिव, विष्णु व बुद्ध से रिलेटेड मूर्तियाँ बनी। और तो थर्ड कुषाण काल is the right answer. Tenth question पे आगे बढ़ते हैं। दसवां क्वेश्चन है, व्रत संहिता के लेखक कौन हैं? Panini, first Panini, second Kshemendra, third Abhinav Gupta, fourth Varaha Mihir. Fourth Varaha Mihir is the right answer. Varaha Mihir ने व्रत संहिता लिखा है, पाणिनि ने अष्टाध्यायी ग्रंथ लिखा है, अध्यायी ग्रंथ लिखा है और क्षेमेंद्र ने कला विलास व व्रत कथा मंजरी लिखा है। क्षेमेंद्र कश्मीरी पंडित थे। इन्होंने और अभिनव गुप्त ने अभिनव भारती लिखा है। पाणिनि ने कला के दो भेद भी बताए हैं, कारू व चारू। जो चारू के अंतर्गत ललित कला आती है और कारू के अंदर उपयोगी कला आती है। तो fourth Varaha Mihir is the right answer. Varaha Mihir ने व्रत संहिता ग्रंथ लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। Madonna of the long neck नामक मशहूर पेंटिंग के पेंटर कौन हैं? Parmigianino, Agnolo Bronzino, third Raphael, fourth Antonio Alighieri. First Parmigianino is the right answer. ये Madonna of the long neck एक ऑयल पेंटिंग है, इसे परमिजियानिनो ने बनाया था। यह आरंभिक रीतिवादी कला के अत्यधिक संवेदनशील कलाकारों में से एक थे। इन्होंने मोस्टली पेंटिंग्स में लंबी गर्दन तथा लंबे हाथ बनाए हैं और ऐसा लगता है जैसे इनके लंबे हाथ व लंबी गर्दन पेंटिंग्स में देखकर ऐसा फील होता है जैसे ये किसी अचेतन स्थिति में पहुँच गए हैं। तो Madonna of the long neck एक ऑयल पेंटिंग है और इसे परमिजियानिनो ने बनाया है, जो रीतिवाद कला के कलाकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। बारहवां क्वेश्चन, ग्रीक वास्तुकला के संदर्भ में कौन सा प्राचीन है? Composite order, Corin Corinthian order, Ionic order, Doric order. Doric order is the right answer. Next question में आगे बढ़ते हैं। अजंता प्रस्तर कटा वास्तुकला संबंधित है। फर्स्ट बौद्ध धर्म, सेकंड हिंदू धर्म, थर्ड बौद्ध हिंदू तथा जैन धर्म, फोर्थ हिंदू धर्म तथा बौद्ध धर्म। हिंदू धर्म बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म से संबंधित है अजंता प्रस्तर कटाव। तो थर्ड हिंदू बौद्ध तथा जैन धर्म is the right answer. Next question पे आगे बढ़ते हैं। कांस्य की संरचना है। First C U Z N तथा एस एन से, second A L C you तथा जेड एन से, third C U F E तथा एस एन से, fourth C U A L तथा एफ ई से। First C U Z N तथा S N is the right answer. कांस्य यानी ब्रॉन्ज एक ब्रॉन्ज एक मिश्रित धातु है, कांसे की, कांस्य एक मिश्रित धातु है, जो पीले रंग की धातु होती है और जस्ता तांबा टिन से मिलकर बनती है। जस्ता तांबा टिन, यानी कॉपर तांबा that means C U copper Z N zinc S N tin. तो ये साइंस में यूज़ किए जाते हैं सिंबल्स प्रतीक हैं ये, तांबे के, जस्ता के, टिन के, ये प्रतीक हैं। टिन को एस एन से डिनोट करते हैं और जेड एन को जस्ते सी you copper. तो जिसमें 90 परसेंट कॉपर होता है और तीन तीन परसेंट इसमें जेड एन होता है और सात परसेंट एस एन होता है, यानी एस एन यानी टिन। तो जस्ता तांबा टिन से मिलकर ये कांस्य धातु बनती है। C U Z N S N is the right answer, first is the right answer. Next question पे आगे बढ़ते हैं। पंद्रहवां क्वेश्चन है, मैन विद डॉग के चित्रकार मूर्ति के निर्माता कौन हैं? Auguste Rodin, Aristide Maillol, Dhruv Mistry, Raghav Kaneria. First sorry third Dhruv Mistry is the right answer. Man with dog Dhruv Mistry ने बनाई थी। ध्रुव मिस्त्री का जन्म गुजरात में हुआ था और इन्होंने शिक्षा एमएस यूनिवर्सिटी बड़ौदा से प्राप्त की थी। सिक्सटीन क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। मैक्रोन शब्द संबंधित है Henri Matisse, second Pilo Pochkunwala, third Mrinalini Mukherjee, fourth Amarnath Sehgal. Four third Mrinalini Mukherjee is the right answer. Mrinalini Mukherjee Binod Bihari Mukherjee की बेटी हैं और ये एक मूर्तिकार हैं और इनका मूर्ति बनाने का जो माध्यम है इनका वो जूट है। जूट जूट में ये कार्य करती हैं, काम करती हैं। तो मैक्रोन शब्द मृणालिनी मुखर्जी से संबंधित है। सेवनटीन क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। रंगीन लिथोग्राफी के आविष्कार के पश्चात फ्रांस के पोस्टर के रूप में पोस्टर के जन्म में किनका हाथ था? लोत्रे का, जोल्स सेरे का, third Edward Trojanowski, fourth Tadeusz Gronowski. Second Jules Ceret is the right answer. Next question पे आगे बढ़ते हैं। 19 क्वेश्चन है, ग्रेफाइट शब्द की उत्पत्ति किस पे हुई है? First scratch, second graffito, third street art, fourth spray painting. Graphite शब्द की उत्पत्ति सेकंड ग्राफिटो से हुई है। This is the plural of plural of graffito. Graphite को कहीं कहीं ग्राफिटो के नाम से भी पुकारा जाता है। तो बेसिकली ये है वॉल पेंटिंग से रिलेटेड होते हैं ग्रेफाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। बॉहाउस अभिकल्पना आंदोलन किस शैली के संदर्भ में नहीं था, अपितु उसका संबंध था? रूप तथा क्रियान्वयन, चिंतन तथा अंतर्ज्ञानता, विषय वस्तु तथा विचार, विजन तथा सामाजिक सुधार। फर्स्ट रूप तथा क्रियान्वयन is the right answer. Bauhaus एक जर्मनी आर्ट स्कूल था जिसकी स्थापना 1919 में की थी।
और 1933 या 32 के करीब में इसको नाजी सरकार ने बंद करा दिया गया, बंद करा दिया था। इस स्कूल में, इस जर्मनी के आर्ट स्कूल में, बॉहाउस में शिल्प कला तथा ललित कला दोनों की शिक्षा दी जाती थी। तो फ़र्स्ट रूप तथा क्रियान्वयन is the right answer. Next question पे आगे बढ़ते हैं, बीसवां क्वेश्चन। एक प्रभावशाली लोगो को समयकाल से परे होना चाहिए। इस, इनमें से समय से परे लोगों का संभावित सर्वोत्तम उदाहरण है Pepsi logo, Coca Cola logo, Thums Up, K F C logo. Second Coca Cola logo is the right answer. Second Coca Cola is the right answer. Coca Cola logo is the right answer. Coca Cola company ये अमेरिका के जॉर्जिया के अटलांटा में स्थित है। Coca Cola company Coca Cola company का कहना है लगभग ये कहते हैं कि ये पेय पदार्थ मतलब ये जो कोल्ड ड्रिंक्स है ये लगभग 200 देश 200 से भी अधिक देशों में उपयोग की जाती है। जब ये उन्नीसवीं शताब्दी में 19वीं शताब्दी में जब ये आई थी तो ये एक दवा के रूप में आई थी, मेडिसिन के रूप में आई थी और इसको आज लोगों ने कोल्ड ड्रिंक्स के रूप में उपयोग करने लगे हैं। Second Coca Cola is the is the right answer. दोस्तों, अगर ये था मेरा आज का वीडियो, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, मेरा मनोबल बढ़ाएँ और दी, नीचे दिए हुए बेल आइकन पर क्लिक करें जिससे जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको उसकी जानकारी होगी। तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और and finally thanks for watching my video and bye for now.